कभी इस विधि को बस भारत के ऋषियों द्वारा ही किया जाता था, लेकिन आज ये दुनिया भर में लोगों की दिनचर्या का हिस्सा बन चुका है और इसका अरबों डॉलर का उद्योग भी बन चुका है। इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, इस पर बहुत विवाद है। हिंदू, बौद्ध और जैन सब इसकी तकनीक पर अपना दावा करते हैं। वहां कई का कहना है कि इसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है। इसके आधुनिक रूप में इसे एक व्यायाम की तरह किया जाता है, लेकिन हजारों साल तक इस ज्ञानोदय की कोशिश में ही किया जाता था। यान बाय धयांस्की जैसे विद्वान ने इस पर तर्क दिया कि यह बात मोहरों पर बनी मुद्राएं साबित करती हैं कि इसे सिंधु घाटी सभ्यता में भी किया जाता था। तीन हजार वर्ष की बात है, लेकिन कई इस थ्योरी को नकारते हैं, जैसे कि शोधकर्ता मार्क सिंगलटन और जेम्स मिलिंसन, जिसका कहना है कि इसी तरह की तस्वीर मेसोअमेरिका में भी पाई गई, जिसका कहना है कि इसी तरह की तस्वीर दो सदी पहले भी पाई गई थी और इसका कोई महत्व नहीं है। सिंगलटन और जेम्स मिलिंसन संस्कृत में अच्छे हैं और उन्होंने योग पर सौ से ज्यादा किताब पढ़ी है। उनका कहना है कि पौराणिक हिंदू ग्रंथ वेद इस विधि के प्रमुख अंगों का व्याख्यान करते हैं, जैसे मुद्राएं, नियंत्रित श्वास, सूफीवाद। लेकिन वह ये बात भी कहते हैं कि इसके आज के स्वरूप को उत्पत्ति कई धार्मिक परंपराओं के योगदान से हुई। इसके नाम का अर्थ संस्कृत भाषा में मिलन है। इसका सबसे पहले उल्लेख वेदों में मिलता है, जिसे कि इस विधि के अनुयायियों द्वारा स्वीकार जाता है। योग सूत्र वह ग्रंथ है जो कि योग दर्शन के प्रति समर्पित है। इसे आर्षि पतंजलि समेत कई लोगों ने पहली सदी से चौथी सदी के दरमियान लिखा। दसवीं वीं सदी का अंत होते होते तंत्र के आधार पर योग का शारीरिक चरण उभरा, जिसमें व्यायाम भी शामिल थे। इसे बाद में हठ योग कहा गया। योग के कई और प्रकार बने। स्वामी विवेकानंद ने राजयोग की शुरुआत की। दयानंद सरस्वती ने राजयोग की शुरुआत की। इसने कई शास्त्रों को एक साथ लाया और उसे ईश्वर पर केंद्रित किया। बीसवीं शताब्दी तक योग मुख्यधारा का हिस्सा बन चुका था। तब इसे इसकी मुद्राओं से पहचान मिलने लगी थी, खासकर पश्चिम में, जहां महिलाओं में इसी खास लोकप्रियता मिली। ये मुद्राएं योग के शुरुआती रूप जैसी नहीं थीं। सिंगलटन के मुताबिक कई बेहद प्रसिद्ध मुद्राएं, जैसे सूर्य नमस्कार का वर्णन पुरातन ग्रंथों में नहीं मिलता है। विन्यास जैसे योग के प्रकार भी आधुनिक रचनाएं हैं। सन 2015 में यूनाइटेड नेशन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के तौर पर मनाने का प्रस्ताव स्वीकार किया। इस दिन योग के हर प्रकार, चाहे वह सदियों पुराने हों या नवीन, इसका जश्न मनाया जाता है। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।